हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल हिंदी कानूनी जानकारी में। आज हम बात करेंगे भारतीय संविधान के अनुच्छेद पिचासी यानी कि 85 के बारे में। यदि आप भारतीय संविधान से रिलेटेड पिछले अनुच्छेद का अध्ययन करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर क्लिक करें, यहाँ से आपको भारतीय संविधान का पिछला अनुच्छेद मिल जाएगा। हम बात करते हैं भारतीय संविधान के अनुच्छेद पिचासी यानी 85 के बारे में। ये कहता है संसद के सत्र, सत्रावसान और विघटन। सत्र यानी कि अधिवेशन। संसद के जो सत्र का मतलब होगा कि संसद में बुलाई जाने वाली बैठकें। अब संसद में कौन-कौन सी बैठकें बुलाई जाएंगी इसके संबंध में हम चर्चा कर लेते हैं। संसद वैसे दो चीज़ों से मिलकर के बनता है, दो सदन होते हैं सदन के, एक लोकसभा और एक राज्यसभा। ये अपन ने पिछले वीडियो में अपन ने पढ़ लिया इसको। अब अपन क्या देख रहे हैं, अब अपन संसद के सत्र यानी संसद की जो बैठकें होनी हैं उनके बारे में अपन चर्चा कर रहे हैं। तो संसद के कितने सत्र होंगे भैया? यदि अपन हिंदी में और ज़्यादा हिंदी में बोलें तो इसको बोलेंगे अधिवेशन। तो संसद के कितने सत्र होंगे या संसद की कितनी बैठकें होंगी? तो इस सम, इस संबंध में ऐसा कुछ भी नहीं लिखा हुआ है कि संसद की कितनी बैठकें होंगी, साल भर में कितनी बैठकें होंगी, क्या होगा, ऐसा कुछ नहीं लिखा है। इसमें क्या है, इसमें इतना लिखा हुआ है कि संसद की जो बैठक होंगी, संसद के जो सत्र होंगे उसमें छः माह से अधिक का अंतर नहीं होगा। यानी कि यदि अपन देखें तो एक साल में कम से कम दो बैठक होना जरूरी हो गई, दो अधिवेशन होना जरूरी हो गए, या ये कहें कि दो सत्र आवश्यक हो गए। वैसे होते कितने हैं इस संबंध में अपन समझ लेते हैं कि यदि हम देखें, लिखा हुआ कुछ भी नहीं है, देखो लिखा हुआ जो है उससे विपरीत, उससे भिन्न थोड़ा सा हम देख रहे हैं, विपरीत तो क्या कहें अपन उसको, तो तीन सत्र वैसे साल भर में हो जाते हैं अपने। एक हो जाता है बजट सत्र। बजट सत्र कब से कब तक चलता है? ये चलता है फरवरी से लेके मई तक। इसके बाद आ जाता है मानसून सत्र। मानसून यानी कि बरसात के टाइम में, बरसात के टाइम में यानी कि जुलाई, अगस्त, सितंबर तक ये बजट चलता है। इसके बाद एक और बजट आता है शीतकालीन बजट, शीतकालीन सत्र। देखो तीन सत्र बता दिए, कौन कौन से, एक तो हो गया बजट और दूसरा हो गया जो है मानसून और तीसरा हो गया शीतकालीन। तो शीतकालीन सत्र जो है वो नवंबर दिसंबर में चलता है। वैसे यहाँ पर सिंपल लैंग्वेज में यदि हम समझें तो सिंपल लैंग्वेज में सिर्फ इतना लिख दिया है कि जो है छः माह से अधिक का अंतर नहीं होगा पहले बजट से दूसरे बजट में, यानी कि एक साल में दो बजट अनिवार्य हैं, लेकिन अभी वर्तमान स्थिति में अपने भारत में जो है तीन बजट मतलब तीन सत्र चलते रहते हैं।
तो हम इसको अध्ययन कर लेते हैं कि लिखा क्या गया है, इसके संबंध में पढ़ लेते हैं। नंबर एक, राष्ट्रपति समय समय पर संसद के प्रत्येक सदन को ऐसे समय और स्थान पर जो वह ठीक समझे अधिवेशन के लिए आहूत करेगा, अधिवेशन के लिए बुलाएगा। किन लोगों को बुलाएगा? संसद के सदस्यों को। संसद के सदस्यों को मतलब कि सांसदों को बुला करके बैठक करेगा, अधिवेशन करेगा, ये या ये कहें कि सत्र बुलाएगा, आहूत करेगा, ठीक है ना। किंतु उसके एक सत्र की अंतिम बैठक और आगामी सत्र की प्रथम बैठक के लिए नियत तारीख के बीच छह माह से अधिक का अंतर नहीं होगा। यानी कि छह माह का अंतर हो सकता है, छह माह से अधिक का अंतर नहीं हो सकता है। कैसे? कि जो प्रथम बैठक बुलाई गई है उसका जो, उसकी जो अंतिम बैठक होगी, प्रथम सत्र की जो अंतिम बैठक है वो और दूसरे सत्र की प्रथम बैठक में छह माह का अंतर नहीं हो सकता, छह माह से अधिक का अंतर नहीं होगा। ठीक है, समझ में आ गया होगा आपको। यानी कि जो सत्र चल रहा है उसकी अंतिम तारीख से लगा के और जो नया सत्र चालू करेंगे उसकी प्रथम तारीख के बीच का अंतर जो है वो छह माह का नहीं होगा, छह माह से अधिक का नहीं होगा। पॉइंट नंबर दो इसमें लिखा गया कि राष्ट्रपति समय समय पर सदनों का या किसी सदन का सत्रावसान कर सकेगा। यानी कि सत्र का अवसान यानी सत्र की समाप्ति करने का जो अधिकार है वह भी राष्ट्रपति के ही हाथ में होगा। यानी राष्ट्रपति जो है सत्र का अवसान करेगा, सत्र की समाप्ति भी करेगा। यानी सत्र को बुलाने का अधिकार भी राष्ट्रपति का है और सत्र को समाप्त करने का अधिकार भी राष्ट्रपति का है। इसके अलावा मैं लोकसभा का विघटन भी कर सकेगा, यानी कि राष्ट्रपति जो है लोकसभा का विघटन भी कर सकेगा। लोकसभा क्या है? एक अस्थायी सदन है। इसके जो सांसद होते हैं, इसके जो लोकसभा के जो सदस्य होते हैं वह निर्वाचित होकर के आते हैं, जनता के द्वारा डायरेक्ट निर्वाचित होकर के आने वाले सदस्य होते हैं। यदि लोकसभा का कार्यकाल पूरा हो गया है तो राष्ट्रपति उसका विघटन कर सकेगा, या यदि लोकसभा ने अपना बहुमत खो दिया है तब ऐसे समय में भी राष्ट्रपति उसका विघटन कर सकेगा। लेकिन यहां पर ऐसा नहीं लिखा है, यहां पर लिख दिया है कि लोकसभा को विघटित करने का जो अधिकार है वो राष्ट्रपति का है, तो राष्ट्रपति जो है लोकसभा का विघटन कर सकेगा, इतना लिखा हुआ है यहां।
तो आज की वीडियो में हमने अध्ययन किया भारतीय संविधान के अनुच्छेद 85 के बारे में। यदि आप भारतीय संविधान से रिलेटेड अगला वीडियो देखना चाहते हैं तो आप यहाँ पर क्लिक करें, यहाँ से आपको भारतीय संविधान का अगला वीडियो भी मिलेगा, भारतीय संविधान के संपूर्ण वीडियो भी मिलेंगे, सीआरपीसी और आईपीसी के संपूर्ण वीडियो भी यहीं से आपको मिल जाएंगे। तो आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो यदि आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें और यदि आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन प्रेस कर दें ताकि अगली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। ये वीडियो देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।